मैं महेश्रा स्वागत करता हूं आपके अपनी चैनल में बिहार विद्याले प्रेक्षा सिमिती पटना बवाल मत चुका है कि 18 तारिक तक आपका का रिजल्ट भी आ जाएगा स्टेट का स्टेट का यहां पर देख सकते हैं कि और यह हम यह भी नहीं कह सकते हैं कि यह जो है यह ऑठेंटिक नहीं है क्योंकि इस पर सभी के साइन भी करे हुए हैं लेकिन वेबसाइड पर उपलब तो मैंने अभी नहीं देखा है लेकिन यह पर आ जाएगा ऐसा लग रहा है लेकिन क्या होता है क्या नहीं होता है क्या सच है क्या जूट है यह दो तिन दिन के अंदर ही आपको पता चल जाएगा आप चैनल से जुड़े रहिएगा यहां पर आपको अपडेट दे दी जाएगी अब यहां पर देख सकते हैं कि बिहार जो के बारे में बिहार विद्याले परिक्षा सिमिती पटना और एहमदाबाद के द्वारा जो टेस्ट तो यहां यह मतलब की इसे कंडक्ट कराते हैं उसके बाद आप यह देख सकते हैं कि मादमिक शिक्षक पातरता परिक्षा को आयोजन करने के संबंद में यह है यहां पर इन्होंने साफ साफ कह दिया है यहां पर आपको मैं दिखा देता हूं कि उप्यूक्त विशेक प्रसांगिक पत्र संबंद में अंकित करना है कि मादमिक शिक्षक पातरता परिक्षा एस्टेट दोजाट तईस का परिक्षा फल प्रकाशन कीती थी दिनांग अठार नौ दोजाट तईस को परिक्षा फल प्रकाशित की जा सके इसको लेके एक और न्यूस पीपर में अपडेट आ गई है कि अठारा तारिक का आपका रिजल्ट आ जाएगा और चार से लेके पंदरा के बीच में आपका एक्जाम हो जाएगा और तीन दिन के बाद आपका र मतलब मैं क्या बता रहा हूं आपका एक्जाम हो जाएगा इस्टेट का आंता है रिजल्ट आ जायेगा और तीस तारिक लास्ट तक फिर से वेकैंछी भी आ जाएगी मतलब कर फर्स्ट मान लो उगर लेट वेट होगा अगर 18 तारीक तक आपका गर से रिजल्ट आ coral तक के बाद तो ये करेंगे क्या कि बारही दिन में वेकेंसी भी लियाएंगे अब देखिए किस तरीके से क्या-क्या हो रहा है बच्चों को बिल्कुल भी पढ़ने का टाइम नहीं मिल रहा है अभी अभी इनोंने फॉर्म 25 ताइक तक भरे हैं और उसके बाद तो डेट बढ़न ये अभी नहीं पता चला है नियूसपेपर के मादयम से लिए 3.500.000 लोगों ने फॉर्म को भर दिया है तो जिन लोगों ने फॉर्म को भरा है वो अच्छे से तयारी करें कभी भी कुछ भी हो सकता है ठीक है और अपनी तयारी करते रहें क्योंकि तयारी जिसकी होगी वही चांसे सोंगे तो जो अचानक से जिन्होंने फॉर्म भराय जिनकी तयारी नहीं चल रहे थी उनके पास एक ही चांस है कि वो डेली 5-6 घंटे की पढ़ाई करें यूनिट वाइस पढ़ाई करें कोशिश करेंगी हर यूनिट को दो एक ही दिन में आपको दो यूनिट को कमप्लीट कर दें ठीक है दो से तीन यूनिट आप कमप्लीट कीजै एक दिन में अब यहाँ पह देखिए कि नीचे दिया गया है कि इस निमित उप्योग किये गए प्रश्ण पत्र को प्रती दिन डाउनलूड कर उत्तरकुंजी तयार करने है तू राजे शिक्षा शूद एव प्रिक्षन परिशत महिंद्र बटनाकी को उपलब्द कराने एव तयार उत्तरकुंजी पर सम्बंदित अभ्यर्टियों से पत्ती प्राप्त करने एव अन्यकार हे तू सिमिती के पत्रांक नंबर यहाँ पे दिया हुए 11.8.23 के द्वारा पूर में निर्देश दिया जा चुका है अंत उक्त के आलोक में अनुरोध है कि परिक्षा केंद्र का निर्धारण एव परिक्षा सम्बंदित अन्यकार इ किया जा सके अच्चूक रूप से मतलब की होई जाए बिलकुल अच्चूक ना नहीं है अच्चूक होना चाहिए किर्प्या इसे अति अवश्य साजह समझा जाए अब यहाँ पे देख लीजिए सभी के साइन यहाँ पे किया गया है परिक्षा नियंत्रक जो है बिहार वि अच्चों में तक है तो आप यह सब देख सकते हैं अभी मैं क्या बुलूँ मेरे पास खुद कोई शब्द नहीं है कि इतनी जल्दी पॉण्बरा और इतनी जल्दी एक्जाम होगा इतनी जल्दी इसलीह हो रहा कि इन्होंने बिल्कुल भी टाइम नहीं दिया और उसमें अपनी गलती थी, इसलिए वरना हमारा एक्जाम तो हो चुका होता क्योंकि एस्टेट उनको क्या करना चाहिए था उसमें सभी को सामिल कर लेना चाहिए था, उसके बाद वो एस्टेट ले लेते, समझ रहे हो मतलब कि जितने भी लोग है सभी को वो सामिल कर लेते ठीक है उसके बाद वो एस्टेट ले लेते और एस्टेट को फिर जो कौलिफाई करता तो उसकी उसको जोइनिंग दे देते अगर वो बोल रहे हैं कि एस्टेट जरूरी है वैसे एस्टेट क्यों जरूरी है मुझे नहीं पता डैली में एस्टेट जरूरी जरूरी नहीं है और आज़यो में जरूरी नहीं है अब कुछ रियाना भी करने लगे हैं एसट्रेट चलता है तो कुछ कुछ राज इसा करने लगे हैं लेकिन जादा तर में music में आज तक नहीं होता प्रभाकर के वेश में लिया जाता रहा है, अभी भी आप देखोगे बिहार में जितने भी music teacher हैं, वो प्रभाकर और प्रभीवीन के वेश पे teacher लगे हूए हैं, डैली में भी बहुत साई भाते करने से कोई भी मुझे नहीं लग रहा कि कोई सरकार कान बंद करके उनको जो अपना मन कर रहा है बस वही करे जारी है सरकार अप मेल के माध्यम से और ट्विट के माध्यम से जो भी संदेश सरकार तक पहुचाना चाहते हैं वो पहुचा सकते हैं एक और वीडियो मैंने बनाई है कि आपका जो कि आपका बहुत जल्दी एक्जाम भी हो जाएगा 4-15 के बीच में हो जाएगा आपके एक्जाम तो आज के लिए इतना ही तो अपना ध्यान रखेगा पड़ते रहेगा स्वस्त्र रहेगा मस्त रहेगा प्रिपेशन के साथ जवरदस्त रहेगा और अभी तक चैनल को सस्क्राइब कर लो लाइक कर लो बेल आइकल प्रेस कर लो और कोई भी प्राब्लम होता और टेलीग्राम से जुड़ जाईए क्योंकि वहाँ पे पूरा जुड़ जुड़ा हुआ है एस्टेट को लेके ठीक है मैं जुड़ बोल रहा हूं उसको कि कितने कम बारा सो लोग है बारा सो से जादा है सोरी तेरा सो के आसपास होने वाले है तो आप जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं आपको मन है तो जुड़ सकते हैं नहीं है तो कोई बात नहीं बस इतना ही कहना था तो थैंक आवरिवन जैहिन जैभारत